इस वीडियो का टॉपिक है word problem on division of units of length. लंबाई के यूनिट्स के division से रिलेटेड Word Problem सॉल्व करेंगे। तो लंबाई के यूनिट्स कौन-कौन से होते थे? लंबाई के यूनिट्स हैं किलोमीटर, के एम यानी किलोमीटर, एम यानी metre, C M centimetre, M M का मतलब है मिलीमीटर। इसी तरह से फीट यानी एफ टी और इंचेस। ये सारे क्या हैं? ये सारे लंबाई के यूनिट्स हैं। तो आज हमने लंबाई के यूनिट के division से रिलेटेड Word Problem सॉल्व करने हैं। पहला प्रॉब्लम देखते हैं। Ali has 54 metre long wire. Ali के पास इस तरह की वायर है जो कि 54 मीटर्स लॉन्ग है, लंबा है। He wants to cut it into 3 equal parts. उसको वो 3 इक्वल पार्ट्स यानी 3 बराबर हिस्सों में काटना चाहता है। Find the length of each part. हमने क्या करना है? हर पार्ट की लेंथ को फाइंड करना है। तो यहाँ पे हमें टोटल लेंथ बताई हुई है जो कि है 54 मीटर्स। तो मैं यहाँ लिख देती हूँ 54 मीटर्स, ये इसकी टोटल लेंथ है। हमने क्या करना है? इसको 3 इक्वल पार्ट्स में कट करना है। तो जब भी पार्ट्स हो 3 इक्वल पार्ट्स में कट करना है और फिर उसके बाद हर पार्ट की लेंथ फाइंड करनी है। इसका मतलब हमने क्या करना है? हमने इसको डिवाइड करना है। ईच पार्ट है तो इसलिए यहाँ पे ईच पार्ट का मतलब हमने डिवाइड करना है। और किसके साथ डिवाइड करेंगे? 3 के साथ, क्योंकि 3 इक्वल पार्ट्स में उसको डिवाइड काट रहे हैं, इसलिए 3 के साथ डिवाइड करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा। तो इसको डिवाइड कैसे करेंगे? तो इसको डिवाइड करने के लिए हम 54 को 3 से डिवाइड करेंगे और फिर बाद में आंसर के साथ इस यूनिट को लिखेंगे। तो जब 54 को 3 से डिवाइड करेंगे तो किसके इक्वल आएगा? यहाँ पे करके देखते हैं। 3 वन ज़ार थ्री, माइनस करें तो 5 में से 3 माइनस करेंगे 2 बचेगा, ये आया 24 और 3 एट ज़ार 24। तो यहाँ पे 0 बचा, ये कंप्लीट डिवाइड हो गया। तो इसका मतलब हमारा आंसर क्या आया? 54 मीटर को जब 3 इक्वल पार्ट्स में डिवाइड किया है तो हमारे पास 18 आंसर आया। यहाँ पे मैं लिखती हूँ 18 और अब इस आंसर के साथ जो भी यहाँ पे यूनिट है उसको लिखना है। तो हमारे पास यहाँ पे यूनिट है मीटर, तो आंसर है 18 मीटर। इसका मतलब 54 मीटर लॉन्ग वायर को जब 3 इक्वल पार्ट्स में हम कट करते हैं तो हर पार्ट की लेंथ कितनी है? 18 मीटर्स। तो इसको हम यहाँ वर्ड्स में लिख देते हैं, the length of each part is 18 metres. Her part की लेंथ है 18 मीटर्स। एक और सवाल देखते हैं। A wall is 72 feet high. इस तरह की एक वॉल है जिसकी हाइट, ये इसकी हाइट है, तो ये कितना है? इसकी हाइट है 72 feet. Asba wants to paint it in 6 different colours. और अस्बा जो है इस वॉल को 6 डिफरेंट कलर्स में पेंट करना चाह रही है, हैविंग इक्वल विड्थ। लेकिन ये कि हर पार्ट को जो वो कलर करेगी उनकी विड्थ सेम होनी चाहिए, इक्वल होनी चाहिए। Find the width of each colour. हमने देखना है कि इसमें जिस पार्ट को कलर करेंगे तो उसकी विड्थ क्या होगी हर एक कलर की। अब ईच कलर का वर्ड आया, इसका मतलब हमने क्या करना है, हमने डिवाइड करना है। टोटल वॉल की हाइट है 72 फीट, तो इसका मतलब हमने 72 को डिवाइड करना है। 72 फीट को हमने डिवाइड करना है, यहाँ पे division का निशान लगा देते हैं, किससे? 6 से, क्योंकि 6 डिफरेंट कलर्स हैं इसलिए हम 6 के साथ इसको डिवाइड करेंगे। तो अब इसको हम डिवाइड करके देखते हैं, 72 को 6 के साथ, 72 को 6 से डिवाइड करेंगे, 6 वन ज़ार सिक्स, सेवन में से 6 माइनस किया 1 बचा और 2 नीचे आ गया, तो 6 टू ज़ार ट्वेल्व। इसका मतलब 72 फीट को जब 6 से डिवाइड करेंगे तो क्या आंसर आएगा? इसका आंसर आएगा ट्वेल्व, 12 फीट। यूनिट आपने वही लिखना है जो इधर होगा, तो इसका आंसर आएगा 12 फीट। तो इसका मतलब क्या हुआ कि हर कलर की विड्थ है 12 फीट। इसको हम वर्ड्स में भी लिख लेते हैं, width of each colour is 12 feet. अगला सवाल है, Ali goes to school on school van. Ali अपने स्कूल वैन पे जाता है। His house is 15 kilometre away.
from the school. उसके घर का स्कूल से डिस्टेंस 15 किलोमीटर्स है। If the van stops after every 5 kilometre, जो वैन है वो हर 5 किलोमीटर के बाद रुक जाती है। Then find the total number of stops. तो हमने फाइंड करना है कि टोटल कितने स्टॉप्स हैं, यानी वैन कितनी दफ़ा रुकती है। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हम डिवाइड करेंगे टोटल नंबर, टोटल किलोमीटर को, यानी टोटल डिस्टेंस को, जो कि है 15, इसको हम डिवाइड करेंगे नंबर ऑफ स्टॉप्स के साथ। सॉरी, टोटल हर 5 किलोमीटर्स के बाद स्टॉप करता है तो हम 5 के साथ डिवाइड करेंगे तो नंबर ऑफ स्टॉप्स हमारे पास आ जाएंगे। सो 15 kilometres divided by 5, 15 kilometres को 5 किलोमीटर्स के साथ डिवाइड करेंगे। जैसे कि इस पिक्चर में नज़र आ रहा है, ये अली का घर है और ये उसका स्कूल है। तो इस रास्ते से वो वैन पे स्कूल की तरफ आता है। तो अब हमने देखना है, क्योंकि वो हर 5 किलोमीटर्स के बाद ये वैन रुक जाती है, तो हमने देखना है कि टोटल कितने स्टॉप्स आ गए हैं। अब ये 15 किलोमीटर डिवाइड बाई 5 किलोमीटर है, तो इसको हम फ्रैक्शन की सूरत में भी लिख सकते हैं, क्योंकि हम जानते हैं कि division को फ्रैक्शन की सूरत में लिख सकते हैं और फ्रैक्शन को division की सूरत में, ये एक ही बात होती है। तो 15 किलोमीटर बाई 5 किलोमीटर्स, तो न्यूमरेटर में है 15 किलोमीटर और डिनोमिनेटर में है 5 किलोमीटर्स। अब क्योंकि फाइव, 15 5 के टेबल में जाता है, इसलिए 5 वन ज़ार 5 और 5 थ्री ज़ार 15। और जब डिवाइड हो रहे हों अगर और यूनिट एक जैसे हों, बिल्कुल सेम हों, तो वो यूनिट्स भी आपस में कैंसिल हो जाते हैं। जैसे ये किलोमीटर है तो ये इस किलोमीटर के साथ कैंसिल हो जाएगा, क्योंकि ये दोनों बिल्कुल सेम हैं। जिस तरह हम नंबर्स को कैंसिल करते हैं, डिवाइड करते हैं, इसी तरह हम किलोमीटर्स को भी यानी यूनिट्स को भी कर सकते हैं। तो ये अब हमारे पास आया, न्यूमरेटर में है 3 और डिनोमिनेटर में 1 है जिसको लिखने की ज़रूरत नहीं है। तो इसका मतलब टोटल नंबर ऑफ स्टॉप्स कितने हैं, 3। तो इसी बात को हम वर्ड्स में भी लिख लेते हैं, total number of stops is 3। अगर वो हर 5 किलोमीटर्स के पास बाद रुके तो कितने स्टॉप्स उसको लेने पड़ेंगे, 3। तो इस तरह से हम division of unit of length से रिलेटेड Word Problem सॉल्व कर सकते हैं।